Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं VAC zero nine लेकर आए हैं और पेपर का नाम है ENVIRONMENTAL STUDIES, पर्यावरण अध्ययन। मॉर्निंग में हमने आपको इसका सिलेबस अपलोड किया था। चलिए अब चैप्टर वाइज चलते हैं आपके इसमें कि कौन-कौन से चैप्टर हैं जिसको हम अब पढ़ने वाले हैं और वहाँ पर हमने देखना है कि किस तरह के आपके एमसीक्यूज़ निकल कर आ सकते हैं। अब यहाँ देखिए, इस पेपर में पर्यावरण अध्ययन की बहुशास्त्रीय प्रकृति। अगर हम यहाँ पर परिभाषा की बात करें तो परिभाषा जैसे चलो चैप्टर पे ही चलना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर ही वैसे मैं जो हूँ आपको जो पढ़ाती हूँ यूनिट वाइज यहाँ पर यूनिट में ही बता देती हूँ कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। लेकिन अब हमें चैप्टर्स में जाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि यहाँ से एमसीक्यूज कैसे निकल सकते हैं। अब जैसे पहला यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन निकल सकता है कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरो द्वारा तथा 2002 में जोहान्सबर्ग पर्यावरण विकास तथा सतत विकास पर गहन विचार कर विश्व भर में लोगों के जहन में, हमें पूरा नहीं पढ़ना है, हमें बस ये देखना है कि जो आपका Rio do, Rio de Janeiro programme हुआ था वो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था और 2002 में आपका जोहान्सबर्ग वाला हुआ था। ठीक है, इस तरह से। और बाकी मैंने आपको बताया था कि जो हमारे बीए जब ईयरली था तो F E S A code है और साथ में आपका F H V A code है। तो ये सारे पर्यावरण से संबंधित हैं और इनके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व करके डाले हुए हैं, उनको आप एक बार देख लीजिए। प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें आप जाकर चेक करेंगे तो आपको मिल जाएंगे। अब जैसे यहाँ पर इन्होंने कहा है कि आधुनिक समय के समाज में विकास का प्रारंभ लगभग इतना इंग्लैंड में कपड़ा मिलों के खुलने से माना जाता है। तो कुछ इस तरह से क्वेश्चंस आपका बन सकता है। ठीक है, अब चलते हैं आगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं उद्देश्य खैर नहीं पूछे जाएंगे, कुछ इस तरह के क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे जो मैं आपको बता रही हूँ। अब ये क्वेश्चन बन सकता है कि ती-, कितने तीन प्रकार होते हैं, भौतिक वातावरण, जैविक, सामाजिक और सांस्कृतिक। इस तरह के क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। अब भौतिक वातावरण में क्या-क्या आता है, जमीन, वायु, ये सब शामिल होते हैं। पर्यावरण के प्रकार में तीन प्रकार, भौतिक और जैविक और सामाजिक।
तो इसमें ज़मीन, पानी, वायु आ चुका आपका, सूरज की किरणें, वर्षा, जल, ये सभी आ गए। फिर इसके बाद जैविक में आते हैं। जैविक में क्या होता है आपका? पौधे, जानवर, मानव, सूक्ष्म जीव, ये सब आपके जैविक पर्यावरण में आते हैं। सामाजिक और सांस्कृतिक में वो मनुष्य आते हैं, जो मनुष्य द्वारा सामाजिक, आर्थिक व सांस्कृतिक विकास के लिए बनाया है। ठीक है, कुछ इस तरह का क्वेश्चन आपका बन सकता है। चलते हैं आगे। अब पर्यावरण के कारक, अजैविक कारक और जैविक कारक वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर कर लीजिएगा। ये वाला क्वेश्चन मोस्टली पूछा ही जाता है, कारक कौन कौन से हैं। हाँ, एक क्वेश्चन बनता है जैविक कारक में कौन कौन आते हैं और अजैविक कारक में कौन कौन आते हैं। इस तरह का क्वेश्चन एमसीक्यूज में हमेशा बनता है। विशेषता में तो खैर क्या इसमें पढ़ेंगे, लेकिन एक बार हाँ मैं जैसे बोलती आई हूँ आपको हमेशा से ही कि एक बार पूरी बुक को गो थ्रू ज़रूर करिएगा, ठीक है। अब है पृथ्वी को चार भागों में विभाजित किया गया है, स्थल, जल, वायु और जीवमंडल, ये भी तैयार कर लीजिएगा। अब लिथोस्फीयर स्थलमंडल क्या है इसके बारे में आप यहाँ पर पढ़ लीजिएगा। इसके बाद हाइड्रोस्फीयर अर्थात जलमंडल, फिर एटमॉस्फेयर अर्थात वायुमंडल, इसके बाद क्षोभमंडल, समताप मंडल, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा कि क्षोभमंडल कहाँ पर होता है व समताप मंडल कहाँ पर होता है। ये सब जो इसके अंदर इन्होंने दे रखा है वो चीज़ भी याद कर लीजिएगा। हम्म? अब आते हैं, चलिए नेक्स्ट यूनिट पर देख लेते हैं। बाकी मैंने आपको कहा है कि आपको जो है अच्छे से सारा पढ़कर जाना है। एक स्टूडेंट्स की क्वेरीज आई थी कि मैडम जो बुक में एमसीक्यूज हैं उनको करा दीजिए, तो मैं बता रही हूँ कि आपके सबके आंसर कहाँ मिलेंगे, अंदर ही जो आपकी बुक है वहाँ इसके आंसर मिलेंगे। जैसे कि मैंने भी आपको बताया है, ओजोन एक प्रदूषक होता है, कहाँ पर होता है, बाघ परियोजना कब प्रारंभ हुई, तो ये क्वेश्चंस आपके चैप्टर्स में ही मिल जाएंगे। अब आते हैं प्राकृतिक संसाधन, चलते हैं अंदर चैप्टर्स में क्या यहाँ पर क्वेश्चंस बन सकते हैं। देखो गो थ्रू तो सारा करना ही पड़ेगा, पढ़ना तो आपको सारा पड़ेगा, बिना पढ़े तो देखो काम नहीं चलेगा इसमें। अब देखते हैं यहाँ पर प्राकृतिक संसाधनों को उनके मूल के आधार पर निम्नलिखित प्रकारों में बांटिए। अब देखिए जैसे मैंने कहा था अजैविक संसाधन कौन से हैं, जैविक संसाधन कौन से हैं, ये जरूर तैयार करके जाइएगा। अब जैसे क्वेश्चन बन जाए आपका कि पानी अजैविक साधन है, उसमें वो क्या डाल देंगे आपके, जैसे उन्होंने सिर्फ वायु डाल दिया, पानी डाल दिया, भूमि डाल दिया और उसके साथ साथ उसका कोई चौथा ऑप्शन कोई दूसरा रख दिया उन्होंने, तो कह देंगे कि इसमें अजैविक साधन नहीं है। तो अगर आपको नहीं पता तो आप कैसे लगाओगे सही टिक, जब आपको पता होगा तभी आप सही टिक लगा पाते हैं। और इसमें जो अगर आपका, ये तो मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि जिनके पेपर हुए हैं, सॉरी असाइनमेंट हुए हैं, शायद इसका असाइनमेंट सिक्सटी नंबर का हुआ था, मे बी मुझे ध्यान नहीं है, अगर आपको मालूम है तो कितने का हुआ था, तो उतने ही नंबर का आपका ये पेपर आएगा माइनस करने के बाद। अब देखिए यहाँ प्राकृतिक संसाधन हैं, इनको नवीनीकरण, अनवीनीकरण, प्राकृतिक सौंदर्य स्थल संसाधन जो उपयोग से नष्ट हो जाते हैं, कौन कौन से हैं? कोयला, पेट्रोल, गैस, अन्य वस्तु हेतु संसाधन वस्तुएँ, प्रत्यक्ष सौर ऊर्जा, अप्रत्यक्ष सौर ऊर्जा, भूतापीय, इसमें फिर अप्रत्यक्ष में कौन कौन आता है, फिर यहाँ पर प्रकाश संश्लेषण स्रोत बन जाएगा। फिर इसके बाद आपका अल्पकालिक कृषि उपज कौन सी है, दीर्घकालिक वनस्पति कौन सी है, ये सब आपको इसके अंदर पढ़ना पड़ेगा। और इस वाले चार्ट में से आपका क्वेश्चंस ज़रूर बनेगा शॉर्ट में। बहुत सारा सिलेबस है भाई। चलते हैं आगे नेक्स्ट उस पर। तभी मैंने कहा था कि ये दो पार्ट में आपको देना पड़ेगा मुझे। अब एक चीज़ ये भी पढ़ लेना, जल की उपलब्धता, यहाँ से भी क्वेश्चन आपका निकल सकता है। नेक्स्ट, टिहरी बांध योजना, इसके बारे में ज़रूर पढ़ के जाइएगा, है ना। ये कारण वगैरह तो देखो थ्योरी में आते हैं, उपाय, कारण, इस तरह के क्वेश्चन तो अगर थ्योरी होती तो उसमें बनता। और अगर इसका आपका जो है असाइनमेंट हुआ है तो असाइनमेंट पे एमसीक्यूज़ पूछे गए थे, वहाँ आपने देखा होगा कि किस तरह के एमसीक्यूज़ आपके पूछे गए थे, थोड़ा तो आइडिया वहाँ से आपको हो ही गया होगा। लेकिन जिस असाइनमेंट जो स्टूडेंट्स कर चुके हैं तो मुझे लगता है उनको याद भी नहीं होगा कि किस तरह के क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए थे। थोड़ा आपको ध्यान रखना था कि किस तरह के एमसीक्यूज़ पूछे जा रहे हैं। जो एमसीक्यूज़ बेस हैं पेपर तो उनका तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना ही था। अब आते हैं पारिस्थितिक तंत्र पर। पारिस्थितिक तंत्र में हमने क्या देखना है। अब जैसे ये है कि जो सौर विकिरण से आने वाली संपूर्ण ताप ऊर्जा पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाती, इसका केवल 45% भाग ही पृथ्वी तक पहुंचता है। तो इस तरह के प्रश्न आपका बन सकता है। और क्या बन सकता है, उद्देश्य नहीं आएंगे, परिभाषाएं नहीं आएंगी। हाँ, ये आपका पूछा जा सकता है। हम्म, खैर यहाँ से तो मुझे नहीं लग रहा क्वेश्चन बनेगा। चलिए आगे चलते हैं हम लोग, यहाँ देखते हैं, यहाँ से थोड़ा सा पूछा जा सकता है। अब जैसे कि पारिस्थितिक शब्द मूलतः भाषा के आइकोस तथा लोगोस का संयुक्त रूप है, ये लाइन इंपॉर्टेंट है।
आपको एमसीक्यूज़ के साथ जब एमसीक्यूज आप निकालोगे तो कुछ इस तरह से ही आपको तैयारी करनी पड़ेगी। अभी वाली लाइन देखो मैंने ढूंढ के निकाली, ये वाला प्रश्न पूछा जा सकता है। अर्थ नहीं पूछेंगे कि लोगोस का क्या, हाँ ये आइकोस का जैसा अर्थ निवास, लोगोस का अर्थ अध्ययन होता है, इस तरह से पूछ सकते हैं। फिर इसके बाद पारिस्थितिक तंत्र कहा जाता है। सर्वप्रथम एनसेट हैकेल ने 1869 में पारिस्थितिक की इकोलॉजी शब्द की रचना की थी। तो इकोलॉजी शब्द से क्या है? फिर इसके बाद वैज्ञानिक आर मिश्रा ने परिस्थिति को परिभाषित करते हुए बताया। खैर ये डेफिनेशन नहीं आएगी, पर यहाँ से यहाँ तक का प्रश्न बन सकता है एग्जाम में। बाकी जो मैंने आपको बताया ना प्रीवियस क्वेश्चन पेपर जो है उनको ज़रूर पढ़ लीजिए, एक बार आप जाएंगे तो आपको मिल जाएंगे। और इस साल का भी पेपर एक स्टूडेंट्स ने मुझे भेजा हुआ है, लेकिन थोड़ा बहुत बिजी शेड्यूल है, मैं नहीं अपलोड कर पा रही हूँ उसको। आपका भी एक एम सी क्यूज बेस पहले हुआ था पेपर, वो भी नहीं अपलोड कर अपलोड कर पा रही हूँ, हालांकि मैंने वो सॉल्व करके रखा हुआ है। थोड़ा शायद वो कंप्यूटर से रिलेटेड को पता नहीं कौन सा पेपर था आपका, डी डी एम जाने कौन सा पेपर था, तो वो भी हाँ ये देख लीजिए, ये वाला जो है पौधे, ये पौधे किसको खाते हैं, टिड्डी किसको खाते हैं, पौधे को, फिर मेंढक टिड्डी को, सर्प मेंढक को, बाज इसको। तो ये क्या है, उत्पादक है। टिड्डी क्या है, प्राथमिक उपभोक्ता है। मेंढक क्या है, द्वितीय उपभोक्ता है। सर्प क्या है, तृतीय उपभोक्ता है। लास्ट में सर्वोच्च उपभोक्ता है, ये इसको खाता है। तो यहाँ से क्वेश्चंस बनेगा ज़रूर, हंड्रेड परसेंट बनेगा। प्रथम उपभोक्ता कौन है, द्वितीय उपभोक्ता कौन है, और ज़रूरी नहीं मेंढक ही हो, उसमें कुछ और भी हो सकता है जिसको सांप खाता हो, है ना। आगे चलते हैं, बहुत सारा सिलेबस है भाई, चलते हैं आगे। नेक्स्ट उस पर आपके कौन सी उस पर आ चुके हैं, हम आ चुके हैं फोर, अभी तो फोर यूनिट पर आए हैं। जैव विविधता और उसका संरक्षण, अब यहाँ से देख लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस निकलेंगे। वैसे जैसे मैंने आपको अगर पैटर्न बता दिया ना किस पैटर्न से आपको पढ़ना है, तो मुझे लगता है पूरी बुक मुझे अपलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी इसी में आपका काम हो जाएगा। तो इस तरह से अंडरलाइन कर करके आपको पढ़ना है कि क्या इसमें से एमसीक्यू निकल सकता है। यहाँ से देखिए अब क्या, जैसे जैव विविधता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम प्रसिद्ध कीट वैज्ञानिक विल्सन ने 1986 में किया था, तो ये प्रश्न बन सकता है आपके एग्जाम में। अब यहाँ पर मुख्य तीन स्तर कौन से हैं जैव विविधता के, अनुवांशिक है, प्रजाति है, इसके बाद पारिस्थितिक विविधता है, तो ये आप देख सकते हो। फिर आपका नेक्स्ट हो सकता है प्रजाति विविधता, इसके बाद भारत का जैव भौगोलिक वर्गीकरण। चलिए बस इसी तरह से आपको पढ़ना है ये। बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो आप तक तभी पहुंचेगी जब आप हमसे कनेक्टेड होंगे। और लाइक और शेयर तो बनता है, कर दीजिए, क्योंकि आप शेयर करते हैं तो कहीं ना कहीं किसी की केयर करते हैं।